गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने abstract क्लास की बात की, हम लोगों ने डिस्कस किया था कि क्यों हम abstract क्लासेस को यूज़ करते हैं, और हम लोगों ने कुल मिलाकर ये बात निकाली थी कि abstract क्लास एक ऐसी क्लास हमें बनाने में सहायता करता है कि जिससे हम और यूज़फुल क्लासेस यानी कि कॉन्क्रीट क्लासेस बना सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने इंटेलिजे आइडिया अपना फायर कर लिया है और ये मेरा लोड हो रही है वर्क स्पेस को जल्दी से मैं यहाँ पर बंद करता हूँ। एक नई फाइल यहाँ पर मुझे बनानी है इस पर्टिकुलर वीडियो के लिए, तो ये हमारा होने वाला है video number, let me see कौन सा वीडियो नंबर ये मेरा होने वाला है। आप लोग देखो यहाँ पर ये मेरा होने वाला है video number I think 54। Internet speed थोड़ी स्लो आ रही है शायद, तो ये मेरा फिफ्टी फोर्थ वीडियो होने वाला है। तो यहाँ पर मैं वीडियो नंबर 54 करके बना लूँगा और आज मैं आप लोगों को Interfaces का इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ, पूरा क्लियर करूँगा सब चीज़ें, जैसे मैंने आपको abstract क्लासेस बिल्कुल क्लियरली बताया था पिछले वीडियो में, Interfaces भी आप लोगों को समझ में आएगा और उसके बाद आने वाले वीडियोस में हम लोग abstract क्लास वर्सेस इंटरफेस के बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पर मैं जल्दी से Interfaces लिख देता हूँ, और Interfaces एक ऐसा टॉपिक है ना कि लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ होते हैं इस चीज़ को लेकर, लेकिन है ये बहुत ही सिंपल सी चीज़, ठीक है। और मैंने इसको और सिंपल बनाने के लिए करा क्या है कि जो इंटरफेस है उसकी मैंने डेफिनेशन लिख दी है कि भाई अंग्रेज़ी में ये मतलब होता है और जावा में Interfaces का ये मतलब होता है। तो कुछ इस हिसाब से मैंने यहाँ पर आप लोगों को प्रोग्राम्स बनाकर, अ, बताऊंगा और नोट्स मैंने आप लोगों को बनाकर बताए हैं कुछ इस हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग नोट्स में आएंगे वापस। abstract क्लास तो हम लोग समझ गए, ठीक है। एक बात मैंने यहाँ पर लिखी थी कि it is possible to create reference of an abstract class, और आप उस रेफरेंस को इक्वेट कर सकते हैं जो उसकी सब क्लास है उसके बराबर आप कर सकते हैं उसको, यानी कि आप लिख सकते हैं जो रेफरेंस ऑफ abstract क्लास है is equal to object of sub class, ठीक है। और ये बात हम लोगों ने डायनामिक मेथड डिस्पैच की कर ली थी, उस चीज़ को बार बार डिस्कस यहाँ पर नहीं करूँगा, ठीक है। इंटरफेस की यहाँ पर बात करूँगा मैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने ये बात लिख भी दी है, we can also assign reference of an abstract class to the object of the concrete sub class. तो आप जो कॉन्क्रीट सब क्लास बनाओगे उसका आप ऑब्जेक्ट अगर बनाते हो और रेफरेंस आपका abstract क्लास का है, यानी कि अगर मान लो आपकी ये abstract क्लास है, आ, कहाँ गई मेरी क्लास, फ़ोन मॉडल, तो आप लिख सकते हो phone model, Vivo is equal to, और आप फिर कर सकते हो न्यू फ़ोन, जो भी आप, अ, कॉन्क्रीट क्लास बनाओगे। मान लो जो आपका न्यू फ़ोन है वो, अ, वीवो है, मान लो आपने एक क्लास बना रखी है जो कि आप, अ, फ़ोन मॉडल से इनहेरिट करके बना रहे हो, उसका नाम मान लो आप लोगों ने फ़ोन रख दिया है, तो आप कुछ ऐसा कर सकते हो। ये बात हमने ऑलरेडी कर ली है डायनेमिक मेथड डिस्पैच वाली। Interfaces का मुद्दा है, ये वीडियो का मुद्दा है, Interfaces बात करते हैं इसकी क्या होता है ये। तो देखो Interfaces को समझने से पहले और abstract क्लासेस को तो हमने समझ लिया, लेकिन उसके बाद भी abstract क्लासेस को क्योंकि Interfaces से हम लोग कंपेयर करेंगे, इसलिए इन दोनों चीज़ों के बीच में एक लाइन ड्रॉ करने से पहले हम समझ लेते हैं कि abstract क्लासेस को क्यों हमने इस्तेमाल किया गया था। तो कुल मिलाकर abstract क्लासेस क्या करती थी, abstract क्लासेस आपको एक मॉडल देती थी, कहती थी कि यार इसमें कुछ एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स होने वाले हैं और इसमें ऐसा भी हो सकता है कि कुछ ऐसे मेथड्स हों जो कि एब्स्ट्रैक्ट ना हो, यानी कि ऐसे मेथड जो कि सारे फ़ोन मॉडल के लिए सेम होने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल एक फ़ोन जो होता है उसमें अगर आप म्यूज़िक प्ले कर रहे हो तो maybe most of the cases में आप सेम काम करते हो, या फिर एक फ़ोन की अगर आप डिस्प्ले को ऑफ करना चाहते हो तो मे बी आप सेम काम करते हो। I am just making it up, but मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक फ़ोन को जब आप मान लो स्विच ऑफ करते हो तो मे बी आप एक ही काम करते हो, जो उसकी पावर है उसको टर्न ऑफ कर देते हो समहाउ फ्रॉम द सर्किट, ठीक है, उसके सर्किट को आप स्विच ऑफ कर देते हो। और अगर इस तरह के कुछ ऐसे काम हैं जो कि इसकी सब क्लासेस में सेम होने वाले हैं तो उन मेथड्स को आप लोग abstract क्लास के अंदर इम्प्लीमेंट कर देते हो, क्योंकि यार आप उसको बार-बार क्यों इम्प्लीमेंट करोगे सब क्लासेस में, आप उसको यहीं पर इम्प्लीमेंट कर देते हो, ठीक है। तो ऐसा होता है हमारे पास। लेकिन जो इंटरफेस होता है उसमें एक भी मेथड ऐसा नहीं होता है जो कि आपका एब्स्ट्रैक्ट ना हो। तो इंटरफेस क्यों यूज़ करते हैं इसके बारे में अभी आगे बात करेंगे, लेकिन abstract क्लास क्या थी एक बार और रिवाइज करा दिया मैंने कि एक abstract क्लास में एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स तो हो सकते हैं, लेकिन नॉन एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स भी हो सकते हैं। यानी कि एक abstract क्लास एक ऐसी क्लास है जिसमें कम से कम एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड हो, उसमें और कुछ कॉन्क्रीट मेथड्स भी हो सकते हैं जो कि ऑलरेडी इंप्लीमेंटेड है, लेकिन कम से कम एक मेथड इसमें ऐसा होगा जो कि एब्स्ट्रैक्ट होगा, ठीक है। ये abstract क्लास थी और इसका यूज़ देख लिया था हमने कि भाई कुछ मेथड्स ऑलरेडी इंप्लीमेंटेड है, कुछ मेथड्स आपको इंप्लीमेंट करने हैं, यानी कि आपको फोर्स किया जा रहा है कि आपको स्विच ऑफ इंप्लीमेंट करना ही करना है क्योंकि ये एब्स्ट्रैक्ट है। अगर आप नहीं करोगे तो आपको एब्स्ट्रैक्ट करना पड़ेगा अगली क्लास को जो भी आप इनहेरिट करके बना रहे हो। Interfaces में कहानी कुछ और होती है। abstract क्लास का मैंने रिवीजन इसलिए कराया है क्योंकि अभी इंटरफेस के बारे में मैं बताने वाला हूँ और वहाँ पर ये चीज़ जो है काम में आने वाली है। तो इंटरफेस क्यों यूज़ करते हैं, abstract क्लास से क्या काम नहीं बन रहा था? इंटरफेस को अभी के लिए भूल जाओ जावा में, अभी के लिए अंग्रेजी मतलब समझ लो इंटरफेस का क्या होता है। तो अंग्रेजी में अगर बात करें हम तो interface is a point where two systems meet and interact. For example आपका टीवी है, टीवी में या तो बटन्स लगे होंगे या रिमोट में बटन्स होंगे, आप इसको वॉच कर सकते हो बटन्स की सहायता से, वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो, चैनल चेंज कर सकते हो, H D M I V G A switch switch कर सकते हो। आप अगर H D M I cable से लेना चाहते हो डिस्प्ले इनपुट तो आप H D M I cable से ले सकते हो, वी जी ए से लेना चाहते हो तो वी जी ए से ले सकते हो। ये सारे काम आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक इंटरफेस है, ये जो बटन है ये एक इंटरफेस है आपके बीच में, यानी कि टीवी आपके बीच में और टीवी के सर्किटरी के बीच में। ये जो है इंटरफेस, इसकी सहायता से आप टीवी को इंस्ट्रक्ट करते हो कि भाई ये वाला चैनल लगा दो, ये वाला डिस्प्ले यूज़ करो, ऐसा करो वैसा करो, ये सारी चीज़ें आप इंस्ट्रक्ट करते हो। अगर हम बात करें कीबोर्ड और माउस की तो ये एक इंटरफेस ही तो है जो कि आपके कंप्यूटर को ये बताते हैं कि भाई ये करना है। जैसे मैं अपना माउस का कर्सर हिला रहा हूँ तो ये एक इंटरफेस है आपका जो कीबोर्ड और माउस है, ठीक है, काइंड ऑफ। अब हम लोग बात करेंगे जावा में क्या होता है इंटरफेस।
और ऐसा क्यों बनाया गया, ठीक है। जावा इंटरफेस, जावा के अंदर ऐसा क्यों चुना गया कि ऐसी डेफिनेशन क्यों दी गई जावा इंटरफेसेस को। In Java interface a group of related methods with empty bodies, यानी कि कुछ related methods with empty bodies. अब रिलेटेड मेथड्स क्यों बोला यहाँ पर मैंने? रिलेटेड मेथड्स मैंने इसलिए बोला क्योंकि एक इंटरफेस है तो उसकी एक मीनिंग होगी, वो आपस में रिलेटेड होंगे। इसका मैं आप लोगों को एग्जाम्पल देता हूँ। आपके पास एक फ़ोन होगा, ठीक है। एक फ़ोन जो है वो क्या क्या है? एक फ़ोन आपका एक कैमरा की तरह आप लोग उसको इस्तेमाल कर सकते हो। एक फ़ोन को आप लोग एक एम पी थ्री प्लेयर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो। एक फ़ोन को आप लोग एक कॉलिंग डिवाइस के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो। एक फ़ोन को आप लोग वेब ब्राउज़र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो। और भी कई चीज़ें हैं जो कि आप एक फ़ोन से कर सकते हो। आप लोग एक फ़ोन को माइक्रोफोन के तौर पे यूज़ कर सकते हो, स्पीकर के तौर पे यूज़ कर सकते हो। बहुत चीज़ें हो जाती हैं एक स्मार्टफोन से, ठीक है। तो ये एक इंटरफेस माना जा सकता है, कैमरा एक इंटरफेस माना जा सकता है, एम पी थ्री प्लेयर एक इंटरफेस माना जा सकता है। और ये सारे के सारे इंटरफेस में क्या-क्या आपके फंक्शंस होंगे इस इंटरफेसेस में। जैसे मान लो हम लोग बात करें अगर कैमरा इंटरफेस की, take picture, remove picture, get pictures, ये सारे इंटरफेस में मेथड्स हो सकते हैं आपका जो कैमरा इंटरफेस है। फिर आपका म्यूज़िक प्लेयर इंटरफेस की अगर मैं बात करूं तो आपके म्यूज़िक प्लेयर इंटरफेस में play music, stop music, pause music, इस तरह के मेथड्स हो सकते हैं। तो ये सारे जो मेथड्स हैं एक इंटरफेस के अंदर, जैसे कि अगर मान लो मैं म्यूज़िक प्लेयर इंटरफेस की बात करूँ तो इसके अंदर सारे के सारे मेथड्स आपस में रिलेटेड हैं। रिलेटेड क्यों है? रिलेटेड इसलिए है क्योंकि ये म्यूज़िक प्लेयर से रिलेट करते हैं, म्यूज़िक प्लेयर के संबंध में बात की जा रही है, इसलिए रिलेटेड है, ठीक है। सो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो अभी तक हमने सिर्फ ये देखा है कि जो जावा इंटरफेस है वो group of related methods with empty bodies है, यानी कि कुछ मेथड्स हैं और एम्प्टी बॉडीज़ हैं उनकी, यही इंटरफेस है। अब एग्जाम्पल देखते हैं इसका। मान लो मैंने एक इंटरफेस बनाई बाइसिकल, और मैंने इसमें एक अप्लाई ब्रेक बनाया और मैंने एक स्पीड अप मेथड बनाया जो कि इंक्रीमेंट लेता है, और मैंने इनको इम्प्लीमेंट नहीं किया। इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया? क्योंकि हो सकता है कि कुछ बाइसिकल्स में अगर ब्रेक अप्लाई करें तो पीछे की लाइट जलाने का भी कुछ इंतज़ाम करना पड़े। अगर हम स्पीड अप करें किसी बाइसिकल को, हो सकता है कि उसकी साउंड कुछ प्ले होती हो, मतलब आजकल तो बहुत चीज़ें हो जाती हैं। तो मान लो हम एक बेसिक इंटरफेस बना रहे हैं बाइसिकल, हम कह रहे हैं भाई इसमें दो फंक्शन तो कम से कम होने चाहिए, एक तो स्पीड अप और एक अप्लाई ब्रेक, ताकि इंसान रोक सके, ठीक है। स्पीड अप मतलब आप पैडल कर रहे हैं, या फिर अगर बैटरी वाली बाइक है तो आपकी मतलब आपकी जो ये स्पीड अप फंक्शन है और अप्लाई ब्रेक फंक्शन है, इसको कई तरह से इंप्लीमेंट किया जा सकता है। लेकिन हमने यहाँ पर एक इंटरफेस बना दिया, हमने यहाँ पर कुछ मेथड्स बना दिए जिनको इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी है। हमने फोर्स कर दिया इन मेथड्स को इम्प्लीमेंट होने से, यानी कि इन मेथड्स को इम्प्लीमेंट करो, ये हमने फोर्स कर दिया यहाँ पर, ठीक है। अब हम लोग बात कर रहे हैं ए वन साइकिल की, यानी कि हम कह रहे हैं कि यार एक साइकिल है ए वन साइकिल, ये एक कॉन्क्रीट क्लास है, ये एक इंटरफेस था। क्या इंटरफेस के ऑब्जेक्ट बन सकते हैं? आप लोग को बता दूं नहीं। क्या इंटरफेस का रेफरेंस बन सकता है? आप लोग को बता दूं हाँ, इंटरफेस का रेफरेंस बन सकता है। आगे इस बारे में और बात करूंगा, नोट्स में भी इंक्लूड कर रहे हैं मैंने ये सब चीज़ें। लेकिन यहाँ पर आप लोग देखो कि जो इंटरफेस बाइसिकल है इसमें दो मेथड्स थे, अगर जो इंटरफेस बाइसिकल है, ये ए वन क्लास अगर इसको इंप्लीमेंट कर रही है, एक चीज़ आप लोग याद रखना, जब इनहेरिटेंस होती है तो एक्सटेंड्स कीवर्ड का इस्तेमाल होता है, लेकिन जब आप लोग इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रहे हो तो इम्प्लीमेंट्स कीवर्ड का इस्तेमाल होता है। ये बात हमने यहाँ पर देखी। तो ये सिंटेक्स को आप लोग यहाँ पर डाइजेस्ट करो धीरे धीरे, और बाकी जो टेक्निकलिटीज़ हैं वो मैं आपको बता दूंगा क्यों इस्तेमाल करते हैं, ये चीज़ आप लोग यहाँ पर देखो। और मैं abstract classes versus interface भी आप लोगों को बताऊंगा कि कब abstract classes यूज़ करनी है, कब इंटरफेस यूज़ करना है। लेकिन डिफरेंस इतना ही है कि भाई एब्स्ट्रैक्ट क्लास में कुछ नॉन एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स भी हो सकते हैं, इंटरफेस के अंदर सारे के सारे मेथड्स एब्स्ट्रैक्ट हैं, यानी कि आपको उनको इम्प्लीमेंट करना ही करना है। अगर आपने यहाँ पर इम्प्लीमेंट्स बाइसिकल कर दिया तो आप लोगों को ये दोनों फंक्शन की बॉडी बनाकर लिखनी ही पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखो class A one cycle implements bicycle लिखा मैंने, यहाँ पर int speed is equal to seven किया, अप्लाई ब्रेक किया, इंट डिक्रीमेंट किया, और यहाँ पर मैंने इस मेथड को इम्प्लीमेंट किया और इस मेथड को इम्प्लीमेंट किया, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक क्लोजिंग ब्रैकेट लगाना मैं भूल गया हूँ, तो उसको आप फिक्स कर लेना। इतना तो यार गलती हो ही जाती है लिखते समय, जब आप पेपर पे कोड टाइप करते हैं तो मुझे कुछ बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं, अरे आपने तो क्लोज ही नहीं किया ब्रैकेट, अरे आपने तो इतना बड़ा पाप कर दिया, अरे ये क्या कर दिया, ये क्या कर दिया। तो यार हो जाती है गलती, इंसानी हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि ये मैं लगा लूँगा इसको, अगर मुझे टाइम मिला तो मैं लगाकर वापस से नोट्स को अपडेट कर दूँगा, बट अभी के लिए आप लोग बस भावनाओं को समझो, क्या होता है इंटरफेस, इस चीज़ को समझो, फील करो इंटरफेस को। मैंने यहाँ पर आप लोगों को फ़ोन का एग्जाम्पल दिया इतना अच्छा। अब यहाँ पर एक स्पॉइलर अलर्ट मैं आपको देना चाहता हूँ, एक स्पॉइलर दे रहा हूँ आने वाले वीडियोस के लिए, और आप मत कहना कि यार ये स्पॉइलर क्यों दे दिया आपने, मैं स्पॉइलर अलर्ट पहले ही दे रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। स्पॉइलर अलर्ट देने के बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जो abstract क्लास है, जो abstract क्लास है, आप मल्टीपल abstract क्लास यूज़ करके एक नई क्लास नहीं बना सकते, लेकिन आप मल्टीपल Interfaces का इस्तेमाल करके एक क्लास बना सकते हो। समझ रहे हो आप लोग? यानी कि अगर मैं ये चाहता हूँ, मैंने आप लोग को बताया था इनहेरिटेंस वाले चैप्टर में कि आप लोग मल्टीपल क्लासेस का इस्तेमाल करके एक नई क्लास को जन्म नहीं दे सकते, लेकिन आप लोग मल्टीपल इंटरफेसेस का इस्तेमाल करके एक नई क्लास को जन्म दे सकते हो। और यही सबसे बड़ा डिफरेंस है abstract क्लासेस और इंटरफेस में। आने वाले वीडियोज़ में इस चीज़ का और अच्छी तरह खुलासा करेंगे। बने रहिए आप लोग हमारे साथ इस कोर्स में, और हम लोग इसका खुलासा करेंगे, पूरा स्टिंग ऑपरेशन करेंगे, आप लोगों को एक एक पुख्ता रिपोर्ट देंगे इस चीज़ के बारे में कि कब इंटरफेस आपको इस्तेमाल करना है, कब abstract क्लास इस्तेमाल करना है, पूरा आप लोगों को बताऊंगा सही से। लेकिन अभी के लिए abstract method, abstract class, interface और क्या डिफरेंस है at a very high level, यानी कि ऊपर ऊपर से आप लोगों को बस पता चल जाए कि यार इंटरफेस इसलिए यूज़ होता है, abstract क्लास इसलिए यूज़ होती है, हल्का हल्का आइडिया लग जाए कि ये टर्म्स जो है, सिर्फ टर्म्स से आप लोगों का जो है माइंड ब्लो ना हो जाए। इसलिए अभी के लिए डिस्कशन को सिर्फ इतना ही रखूंगा इस वीडियो में। आने वाले वीडियोस में प्रोग्राम्स बना के दिखाऊंगा, रियल वर्ल्ड से कनेक्ट करके दिखाऊंगा। हालांकि मैंने किया रियल वर्ल्ड से कनेक्ट यहाँ पर भी, और अच्छी तरह कनेक्ट करके बताऊंगा और क्लैरिटी पूरी लेकर आऊँगा इस चीज़ में। इसीलिए आप लोग ये जावा का कोर्स अगर एक्सेस नहीं किया आपने तो उसको कर लेना, क्योंकि यार यहाँ पर मैं पूरी कंप्लीट जावा पढ़ा रहा हूँ और नोट्स के साथ पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप इतनी अच्छी तरह से कोई कंपाइल करके देगा। क्योंकि अगर आप डॉक्यूमेंटेशन को भी देखो, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, देखो ऐसा नहीं है कि ये मैं सिर्फ सारे के सारे नोट्स खुद बना रहा हूँ, काफ़ी इसमें मेजॉरिटी पोर्शन मैं खुद लिखता हूँ, अपनी भाषा में लिखता हूँ। जैसे ये चीज़ है, ये आपको कहीं इस तरह से लिखी हुई नहीं मिलेगी। Interfaces in English is a point. आप लोगों को कोई dictionary method, sorry dictionary meaning नहीं बताता है किसी वर्ड का। मैं यहाँ पर पहले डिक्शनरी मीनिंग बताता हूँ, फिर उसके बाद आता हूँ जावा के अंदर। लेकिन कुछ एग्जाम्पल्स मुझे डॉक्यूमेंटेशन से पसंद आ जाते हैं, जैसे कि Interfaces जावा डॉक्स, देखो ये खोल भी रखा है लिंक मैंने। आप लोग देखो यहाँ पर Interfaces की अगर हम बात करें तो मुझे एग्जाम्पल अच्छा लग गया। जावा डॉक्स का जो Interfaces का एग्जाम्पल है, यहाँ पर Interfaces वाला पेज मैं आप लोगों को खोल के दिखाता हूँ। ये देखो Interfaces, Interfaces वाला ये एग्जाम्पल मुझे इतना अच्छा लग गया कि मैंने इसको ले लिया था। तो इसमें साइकिल का एक एग्जाम्पल मैंने यहीं से उठाया है, उसमें मैंने थोड़े चेंजेस किए हैं आप लोगों को समझाने के लिए, वो एक अलग बात है। लेकिन इंटरफेस मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल यहीं से लिया है, जावा Interfaces बाइसिकल, और यहाँ पर देखना आ जाएगा। ये देखो यहाँ पर ये इसी पेज से मैंने उठाया एग्जाम्पल। बस मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैं चीज़ें कहाँ कहाँ से ले रहा हूँ, ये नोट्स कैसे बना रहा हूँ। तो मैं डॉक्स को स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर देखता हूँ कि यार जो ऑफिशियल डॉक्स हैं वो क्या कह रहे हैं, फिर उसके बाद जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है और फिर मुझे क्या लगता है कि किस तरह से डिलीवर करना है इस चीज़ को, कैसे आप लोगों को समझाना है। तो उन सब चीज़ों को सोच साच के मैं नोट्स बनाता हूँ, इसलिए थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है यार कभी कभी बनाने में। तो बहुत जल्दी अपलोड भले ही मैं ना कर पाऊँ वीडियोज़ को, बट जितने वीडियोज़ अपलोड कर रहा हूँ बहुत कॉन्क्रीट कर रहा हूँ, ठीक है। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, आप लोग इसकी प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लेना। और एक बात आप लोगों से बस मैं बोलना चाहूँगा इस वीडियो में कि आप लोग अगर इस कोर्स को स्टेप बाय स्टेप देख रहे हो तो मुझे नीचे कमेंट में बताओ। मुझे ये जानना है कि कितने लोग ऐसे हैं जो कि स्टेप बाय स्टेप एंड तक इस कोर्स को देख रहे हैं। बस कमेंट में इतना लिख देना, स्टेप बाय स्टेप देख रहा हूँ या देख रही हूँ, मुझे बस इतना चाहिए, एक आइडिया लग जाएगा मुझे रफली कि कितने लोग इसको ढंग से फॉलो कर रहे हैं from starting to the end. I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.